हेलो फ्रेंड्स, आइए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन ये कहता है कि the mean of 50 number is 30। Later on it was discovered that two entries were wrongly entered as 82 and 13 instead of 28 and 31. The correct mean is। क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि 50 इन नंबर्स की, 50 नंबर की जो मीन है उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू है 30। और जो गलत नंबर्स हैं वो इंटर हुए हैं इस मीन में, वो है 82 और 13। उनकी जगह पे क्या होना चाहिए था, 28 और 31 होना चाहिए था। तो हमसे पूछता है कि करेक्ट मीन क्या है, तो जो गलत नंबर्स या गलत नंबर जो ऐड हुए हैं वो क्या है, 82 और 13 है इस मीन में। इनका जो सम आएगा वो कितना आ जाएगा, 95। जो करेक्ट नंबर्स हैं जो ऐड होने चाहिए थे वो क्या है, 28 और 31 है। इनका जो सम है वो कितना है, वो हो जाएगा आपका 9 और 5, 59। ठीक, हमें क्वेश्चन में ये कहता है कि अब हमें करेक्ट मीन बताओ। It means 95 added है, ऐड होना चाहिए था 59, तो कितना डिफरेंस हुआ इन दोनों के बीच में? अगर हम इसमें माइनस करें तो ये हो जाएगा आपका 36 का डिफरेंस। ठीक है, 36 वो भी माइनस में। जो ये 36 माइनस में डिफरेंस आया है इसको हम क्या करेंगे, इसका हम एवरेज निकाल लेंगे। तो एवरेज निकालने के लिए क्या करना होगा, -36 डिवाइडेड बाई 50। वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, यहाँ वैल्यू निकल के आएगी 0.72, लेकिन ये माइनस में आएगी। ठीक है, जो इनिशियल मीन है हमारा उसमें हम क्या करेंगे, 30 है उसमें माइनस कर देंगे 0.72, तो जो आंसर आएगा वो आएगा 29.28। It means जो करेक्ट मीन है वो कितनी है, 29.28।